को अ स्लमूलै कम ऍस्टूर्न्स घुज्ट आज मारा इसीट2 दॉसलम्हारा ही का लेक्चेर नमबर 11 थो आज जो हमने पढ़ना हैं कि अमने पढ़ना है informação ओप्टिकल्डिस्क इसल्ग की टाइप्स की बाद उसके बाद हम डिस्क left partition, hard disk घूदिक घूती और प्रयम्त की को चिए लिपने के पूंड तरह से किस पर्थ किस तरह से मनाथे हैं सबसे पहले हम पढ़ना और अप्टिकल डिस्क पर नपिकल डिस्क है और हम आज की लिए डिवीडी शॉप्स-पे या सीडी शॉपस फे देखते हैं जो हम movies के लिए या songs के लिए डिस्क लेके आते हैं वह सुनने के लिए वह हम अपने DVD-ROM या CD-ROM में लगा के डिस्क जिसे हम movies देखते हैं या song सुनते हैं वह हमारी optical डिस्क होती है optical डिस्क होती है वह यूज लेजर बीम्स to read and write data तो यूज यूज करती है जो optical डिस्क होती है उस पर आपने अगर उससे data read करना है या उस पर data write करना है वह भी जैसे आपकी hard disk आप लोगों को बजाएदा उस तरह एक डिस्क ही होती है वह एक वह चमकदार डिस्क होती है कि जिसके उपर आप data read भी कर सकते हैं laser beam write data on the surface by creating small pits on the disc जो आपकी जो laser light होती है वह करती है आपकी जो डिस्क होती है उसके surface पे उस के surface अरिया होता है उसके उपर छोड़ चोड़ पिट्स चोड़ चोड़ होल करती है चोड़ होल होते है और उन होल पे आपका data store होता है वह किस तरह से होता है यह जैसे हमार adult, इसी देस्क होगी है, ़ूर बी हार डिस्क की तरह जो भीता है, तो आप यहां पे सेंगे ज्योट हायऑ, छोट्ड जोट्स होल्स क्रिएयट किये खिए हैं, आपके लजर हैं यहां पे होल्स हैं, इन लग एक डेडा स्चो अषदेटा है, तो इस पर भी same उसी तरह से zero and one की फार्म में store होता है कि bit अगर प्रेजेन्स है तो इसका मतलब है one होगा लिखा होगा तो मतलब किया है bit presence है bit zero लिखा होगा तो इसका मतलब है bit absence है वो उसके presence और absence की सूरत में आपका लाटा इटा स्टोर होता है बिट की स Richt- month की बिट की सूरत में जब आप उसको fora के लिए करना होँद का की से त्य वह सिते हैं इस तरह किस तरह से प्रकारव के दिगीटल फाम में शू Mais वही बिदिए ओनाधया हुदू को अप Samsung News सिर्फ अब बनागे खैसा केOne वो आइसे पता है। Was एंक तल जाता है, और यह पाइपतिकल डिस्क जाता है, जो यह था जो तरह MUSक्त होती है, हमारी पहली सेडी होती है, सीडी जो हम हम देखते हैं बाजार में विडियो आप में जहते हैं कि इसे हम खुछ है कोई वीडियो कोई कि आपके कुछ है तो दूसरे computer पर लेकर जाने या किसी को software देने तो आप वो CD पर करके दे देते हैं, write करके देते हैं, ये आप CD पर मैंने copy का लेता हूं, तो ये use करता है हमारा audio video या software को store, computer software को store करने के लिए, इसकी आगर types होती है, तीन तरह के हमारी CD होती है, सबसे पहली है, जो हमारी CD-ROM है, compact disk, read only memory, ये disk ऐसी है कि जिस पर आप सिरफ data read कर सकते हैं, उस पर data write नहीं कर सकते हैं, इस पर पहले से first time से data लिखा होता है, आप just उसको read कर सकते हैं, आप data write कुछ भी नहीं कर सकते हैं, only ये, read only memory है, इस पर जो इसकी storage capacity होती है, आपकी CD-ROM में आजें, तो इसकी storage capacity है, वो data store नहीं कर सकते, जो CD-ROM, जो CD से अगर आपने data read करना है, तो उसके लिए आपको drive यूज करने परती है, CD drive आप यूज करते हैं, जिसके drive के अंदर आप आपनी CD लगाते हैं, वो आपकी CD drive होती है, वो drive के अंदर आप लगा के data read भी कर सकते हैं, data write भी कर सकते हैं, अगर read क पड़े जब देटा, रीजर लाइट आतकर बने घा लेजर लाइट वहां से डाट सिर्टी के साथ उपर देते हैं गैलल इपकीछाम हो अब टो क्राइट करना है लहां 20 ब Kurz बने पर ऐजे ढलने स्टोर होता रहता है और एक डिस्क पर जितने ही जोवाल्स होंगे आपका उतना ही डेयटा स्टोर होगा जितने ही डेया फिलैटा जितना कम ओगा उतना ही डेयटा भी आपका मैकसिमम स्टोर होता रहेगा होल का साइज काम होगा तो वह होल ज्यादा बन जाएंगे तो उतने ही 0-1 भी आपके ज्यादा उस पे स्टोर होंगे CD-ROM भी of a disk रीओ के जाएंगे अपना कोई डाटा कोई टास पर पोगर गया एक पूम्पीटर से दूसरे पर लेकर जाने हैं कि इसलिए अपने कोई अपने किसी को दे निया तो आपके उसके इसको सीडी राइट कर दे आएंगे तो आप एक एक एंप्पीटर से दूसरे अगर अगर डेता को कुछ है रखा कर द property है आप मां की आप साथ नहीं सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करा बना सब्सक्राइब का रहुता की आप ट cor ज्यादा देता किस पर हम डेटा को महफूज रख सकते हैं, उसके बाद CD आ रहा जाता है, इस पर आप क्या कर सकते हैं, आप जस्त एक बार डेटा कर सकते हैं, एक बार राइट कर सकते हैं, उसके बाद आप जितनी बार मर्जी डेटा रीड कर सकते हैं, उसके लिए क्या होग के लिए इसी तरह से cdr compact disc recordable के लिए भी आपके ड्राइब यूज होगी ड्राइब ऐसी यूज होगी जो ड्राइटा राइट कर सके ड्राइटा जो computer उसके डिस्क पर राइट करना है उसे cd burning का नाम देते हैं cd burning तो आप एक बार आपडा रेकॉर्ड कर सकते हैं जब आपने ड्राइट का दिया तो पर्मांनेटली वहां पर रिकॉड हो जाता है उसके बाद आप उस डेटा अब जितनी बार मर्जी आप data राइट करते हैं, data को रमूव कर दें, write कर दें, दुबारा से लिखना है, दुबारा से data को रमूव करें, उसके लिए भी आपकी drive यूज होगी, जो आपकी इस चीज को आपके, जो read भी कर सके और write भी कर सके, उसको raise भी कर सके data, raise करके आप जि जाए हमारी थी, cd की types, cd की बार अजाता हमारा dvd आ जाता है, digital video disc आ जाता है, digital video disc भी same उसी तरह से cd की तरह ही काम करता है, इसमें और उसमें फ़र्च जी है, इसमें, सी तरह सें से एक बार से राइट कर सकते हैं रैट करने बाद आप जितनी बार मरजी इसे डेटा रीड कर सकते हैं जो इसके स्टोर्य की प्एस्टी होगी वह 17 जीवी था कर यहां इसके बाद से dvd और ये जैता है री राइटेबल में आप इसमें आप जितनी बार मरजी data डेटा रिट भी कर सकते हैं और डेटा एड भी कर सकते हैं और सीडि के लिए आपका cd rom यूज होता है cd drive यूज होती है उसके data read and write करने के लिए इसके लिए DVD drive use होती है कि आपका उससे data read करने के लिए और data write करने के लिए उसके बाद हमारा blue ray disk आ जाता है blue ray disk है जो DVD की advanced type है जो expensive भी है यह बहुत और इस पे जो data store होता है वो 100 GB तक आप data store कर सकते हैं यह अभी market में इतनी available नहीं है लेकर इसकी जो historic pest यह बहुत ज्यादा है और इस quality भी बहुत अच्छी है और यह जो हमारी optical disk है इसकी एक disadvantage भी है magnetic disk के मकाबले में और इसका disadvantage भी है advantage भी हमारा यह था यह मैंने आप लोगों को जैसे बताया कि आप इस पे जो हमारा data होता है हमारी magnetic disk के मकाबले में ज्यादा safe होता है महफूज होता है कि इस पे आपका data बहुत ज्यादा देर तक आप इसको महफूज रख सकते है सबसे safe way है यह आपका data को store करने का magnetic disk के आपका hard disk कराब हो जाए तो आपका data loss होने के ज्यादा chances होते है लेकर इसका disadvantage यह है कि इसकी जो आपके assess speed होगी जो अगर आपने data assess करना है तो इसकी speed slow होगी आप data slowly read भी करेंगे और slow data write भी होगा इसके बाद हम डिस्क पार्टिशन पर आजाते हैं हमारी डिस्क की पार्टिशन के पार्स बनाना होता है किसी चीज के हमारी hard disk होगी तो उसके हमने parts किस तरह से बनाना है जब आपने first time hard disk ली तो last lecture में भी जैसे हमने डिस्क किया था their learning a? Permating पड़ा था। Permating अपनों को मैंने बताया क्या होता है आपमेद जैसे अपने real line में कहते हैं कि parlament करोना delete कर देना فार्मेट का मतलब यह नहीं होता कि कि किसी चीज को delete कर देना फार्मेट का मतलब होता है किसी चीज को तियार करना किसी काम के लिए तो Partition तो ही आजाते है कि आप अब्ने पार्स बनाने है। अब जब कोई हार्डिस्क लीए है। उसके Parts बना लेते हैं cognition हमारे पास कोई भी TRIP है क्यिता है, मेरे पास एक प् Dash है। प्लोट ही तो plot को करते है हम उसको का क्या करते हैं हम उसको Parts बना लेते हैं कि हमने ये पार्ट इसकाम के लिए रखना है, ये पार्ट इसकाम के लिए रखना है, ये पार्ट इसकाम के लिए रखना है, हमारी डिस्क पार्टिशन आ जाती है, डिस्क पार्टिशन की टाइपस आ जाती है, डिस्क पार्टिशन की फस्ट टाइपस आ जाती एकस्टेंड में इसको दो में कर सकता हूँम मैक्सीमम मैं चेर में कर सकता हूँ उससे ज्यादा मैंसे नहीं कर सकता हूँ उसके बाद extended partition आया था extended partition में क्या है अब हम उने जो primary partition किया उसके मज़ीद subgroups कर सकते है primary partition मैंने का यह मेरी primary partition है इसके में मज़ीद subgroup कर सकता हूँ मैंने hard disk पूरी को एक primary partition ले लिया है तो इसके मैं बजीद आगे फिर extended partition में क्या कर सकता हूं उसके drives बना सकता हूं जैसे हम computer में देखते हैं हमारी local disk E, C, D, E इस तरह से बने होते हैं वो हमारी extended partition ही होती है वो सारी की सारी hard disk आपकी एक primary partition है और उसके आगे जो आपने drives बना हुई है वो आपकी extended partition होती है तो आप क्या कर सकते हैं फिर उसको आपने इसके करने हैं मैं कहता हूं यह सारी की सारी है तो इसके आप बना लेंगे यहां पर E आजाएगा इस तरह से G आजाएगा उसके आप जो भी नाम उनको कोई address होता है हार एक partition का जो extended partition को उसके portions बनते हैं उसके parts बनते हैं इसके मैं कहता हूं लोकल डिसक ए है फिर एफ है जी है तो इसके मैंने तीन parts में convert का लिया इसको करने का मारा मकसद partition का यह होता है कि हमने partition इसलिए करते हैं कि हम आप different एक से ज्यदा operating system आपने hard disk पर store करना चाहते हैं तो आप एक से ज्यदा operating system भी आप यह store कर सकते हैं computer को चलाने के लिए software यूज होता है आप लोगों को बतायता है वो आप इस पर store कर सकते हैं आपने different software को different folders में रख सकते हैं अगर आपने एक जगा पर हर चीज़ आप रख रहे हैं तो आपको बाद में चीज़ डूंदनी भी बहुम मुश्कल होती है हम कहते हैं हमारे लिए यह डूंदना बहुत ही मुश्कल है तो अगर आप एक जगा पर हर चीज़ को आप रख रहे हैं अगर partition का लेते हैं हम किसी चीज़ के parts बना लेते हैं पार्स बना करें उसका address वगएरा दे लेते हैं कि मैंने यहां पर यह चीज़ रखनी है यहां पर यह चीज़ रखनी है इस तरह सफिर हम उस चीज़ के parts बनाके हमारे लिए वह असानी होती है हम कहते हैं कि यह पार्ट में मेरी यह चीज़ बढ़ी होगी इस पार्ट में यह पड़ी होगी तरह हमने लोकल एस एफ जी बनाए हुए हम ने का जी मैंने एफ में सिरफ software रखने हैं तो F folder में मुझे पता होगा कि मैंने कुछ software यूज करना है तो मैं जस्ट एक ही folder drive open करूंगा F open करूंगा मुझे पता होगा क्योंकि मैंने parts जो F बनाया है वो just किस लिए बनाया है मैंने उसको software रखने के लिए बनाया यह नहीं कि आप इस पर software ही रख सकते हैं इस पर जो मर्दी रख सकते है जो भी आप audio रख सकते हैmara जो बीऑ रख सकते है वीईए जो ईती है डर्क सकते हैं ग्राफिक सकते कुछ software रख सकते है ऑप्रेटिंग सिस्टम रख सकते हैं यह हम partition करते हैं इसके नेक्स रिख करेंगे डाह वालيम क्या होता है जो एक fix quality हो हो होती है इसका quantity के किस हुआ वे यह में एक पार्ट बनाए भूवए यह E-DRIVE है यह F-DRIVE है जी द्राइब है उस पर आपको कितना इन फिक्स डेता स्टोर होगा वह में जैसे हम देखने हैं हमारी हाड़ डेस्क में हम कहते हैं मारी सी ड्राइव है 20 Gb कि है उसके बाद में कहता हुं हुई है कि अबार D ड्राइव और मैं कहता हुई है वह आमने फिक्स किया होता है कि जो C ड्राइव है 20 Gb है और उस पर जो डायटा हो गार वह सिरफ 20 Gb ही स्टोर होगा उससे जादा डेटा प्र नहीं होगा Table of Content होता है Book का सेम उसी तरह से File Allocation Table होता है कि जिसमें आपकी सारी की सारी Files की Detail होती है कि कौन सी Files कहां पे है कौन सी Files कहां पे हर एक अपने Drive को एक Address भी दिया होता है जब हमने कोई भी एक पार्ट बनाते हैं किसी चीज़ को कोई ना कुई Address दे देते हैं झाल मुरी झाल